दोस्तों, केंद्र सरकार ने देश भर के सभी स्टूडेंट्स के लिए एक कार्ड बनाने का प्रोसेस शुरू किया है, जिसका नाम है Apaar card. पिछले दो दिनों से ही आपने इसके बारे में सुना होगा। ये सभी स्टूडेंट्स का बनाया जाएगा, देश भर में जितने भी विद्यार्थी हैं उन सभी का Apaar card बनाया जाएगा। Apaar card का फुल फॉर्म है automated permanent academic account registry. अब बात आती है कि इस कार्ड का काम क्या होगा। तो इस कार्ड का सबसे बड़ा काम ये है कि इसमें सभी स्टूडेंट का पूरा डेटा जो है वो रिकॉर्ड रहेगा। यानी कि जैसे डिजिटल हेल्थ कार्ड होता है, राशन कार्ड होता है, उसी प्रकार से इसमें स्टूडेंट का पूरा डेटा रहेगा। जैसे कि उनका जो एजुकेशन डिटेल रहती है, कोई अवार्ड अगर कहीं मिला है, कोई सर्टिफिकेट है, स्कॉलरशिप है, या फिर कोई स्टडी से रिलेटेड लोन लिया गया है, तो पूरा डेटा इस कार्ड के अंदर में रहेगा। और इससे काफ़ी आसानी होगी सभी चीज़ें एक्सेस कर पाने में, क्योंकि कई बार होता है कोई सर्टिफिकेट खो गया या फिर कोई और डिटेल खो गई, तो ऐसे में फिर उसको रिकवर करने में मुश्किल होती है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा बेनिफिट इसका यही रहेगा कि सभी रिकॉर्ड आपके डिजिटल रहेंगे, जिसकी वजह से कभी भी एक्सेस किए जा सकते हैं। और कहीं अगर देने की आवश्यकता पड़ती है कोई इंस्टीट्यूट में, कोई एजुकेशन पर्पज़ की वजह से, तो जो सरकार की तरफ से ऑथराइज्ड एजेंसी होगी उसको जब वो कार्ड दिया जाएगा तो वहाँ से आपकी पूरी डिटेल को एक्सेस करके और उसको वेरीफाई कर सकते हैं, या फिर जिस काम के लिए भी यूज़ करना है उसको कर सकते हैं। तो ये देखा जाए तो एक हिसाब से बहुत अच्छा कार्ड रहेगा सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि कई बार होता है कहीं दूसरे स्कूल में गए, दूसरे यूनिवर्सिटी में गए, कॉलेज में गए, तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट प्रोसेस काफ़ी होता है और कहीं भी नई जगह जब जाते हैं तो वहाँ पर कई प्रकार के डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं बार बार। तो ऐसे में इस कार्ड के बनने के बाद में फिर ये सब चीज़ों से हो सकता है कि छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि आपके सारे काम इसी Apaar card से ही हो जाएंगे। और ये हर स्टूडेंट का एक ही रहेगा, जैसे आधार कार्ड एक ही बनता है उसी प्रकार से ये भी एक ही कार्ड बनेगा और इसी में पूरा डेटा रहेगा। यहाँ पर कई पेरेंट्स की ये कंप्लेन भी आई है कि इससे उनके बच्चों का डेटा लीक तो नहीं हो जाएगा। तो हालांकि इसके चांसेस तो नहीं है, क्योंकि ये चूँकि सरकारी वेबसाइट पर बनेगा और सरकार इस कार्ड को बनवा रही है, तो इसलिए डेटा लीक होने का चांस नहीं है। और दूसरी चीज़ कि अभी ये कंपलसरी भी नहीं रहेगा, पेरेंट्स की परमिशन के बाद ही ये कार्ड बनाया जाएगा। कोई ज़बरदस्ती फ़िलहाल में अभी बनाने का कोई नियम नहीं है, लेकिन हो सकता है आने वाले समय में उसकी आवश्यकता ऐसी कर देंगे, अनिवार्यता कर देंगे, जिसकी वजह से बनवाना हर किसी की मजबूरी हो सकती है। बाकी तो खैर आगे जो भी होगा वो समय बताएगा। और अब बात आती है कि ये कार्ड बनेगा कैसे।
तो देखिए, बनाने के लिए सरकार ने वेबसाइट लॉन्च कर दी है A B C dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर रजिस्टर करके इस कार्ड को बनाया जा सकता है और उसके अलावा हो सकता है आने वाले समय में सभी स्कूल कॉलेजेस में भी ये कार्ड बनाए जाएंगे, क्योंकि जब सभी स्टूडेंट्स का बनाना है और चूँकि स्टूडेंट्स का बनाना है तो इसलिए ये कार्ड जो है स्कूल कॉलेज वगैरह में भी इसको बनाने के लिए हो सकता है कि नोटिफिकेशन जारी किया जाए और उसके बाद में सभी स्टूडेंट्स के कार्ड वहीं से बन जाएगा। और अगर आप खुद बनाना चाहें तो भी A B C dot G O V dot in portal पर बना सकते हैं। इस पोर्टल पर जाएंगे तो वहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा और लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट और यूनिवर्सिटी का ऑप्शन आता है। वहाँ से स्टूडेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और वहाँ से फिर आपको डिजी लॉकर से साइन इन कर सकते हैं या फिर अन्य कई प्रोसेस हैं जहाँ से कि आप साइन इन करके और इस कार्ड को बना सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। कार्ड बनाने का लाइव प्रोसेस मैं अभी नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि कार्ड मैं अभी नहीं बना रहा हूँ। बाकी जो डिटेल थी वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। आगे इस कार्ड पर जो भी जानकारी आएगी वो भी मैं आपको समय समय पर देता रहूँगा। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करिएगा ताकि सबको इस कार्ड के बारे में जानकारी मिल सके। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।